यह लड़ाई केवल किसानों के हित की नहीं बल्कि आम जनता के हित का है।
समझने की बात है। और वो ये कह रहा है कि तुम हमारा साथ दो, पूरे मुल्क के लोगों से उन्होंने साथ मांगा है।
भारतीय जनता पार्टी बदनाम करने में बहुत आगे है, कांग्रेस की है या आम आदमी पार्टी की है, तो एक छाप लगा करके इसको कमज़ोर करते हैं।
आज उसी तरीके से आप देखो पंजाब, हरियाणा इलाके से आगे राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र, नए नए हाईवे बनाए, चाहे सिंघू बॉर्डर हो, टिकरी बॉर्डर हो, ढाका बॉर्डर हो, उत्तर प्रदेश की बॉर्डर हो, वह राजस्थान का शाहजहांपुर बॉर्डर हो।
नमस्कार, आप देख रहे हैं महाखबर। हम मौजूद हैं सिंघू बॉर्डर पर, जहां Kisan Sansad लगाई गई है। आज और कल 2 दिन की संसद है। इस संसद में बड़ी अलग अलग राज्यों से कई पूर्व सांसद सांसदों ने हिस्सा लिया है।
और दूसरा, इस देश की आजादी में जिन्होंने बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, सुभाष चंद्र बोस जी, उनकी 125वीं जन्म जयंती का आज दिन भी है।
हमारे साथ उदित राज जी हैं। उदित राज जी से हम जानने की कोशिश करेंगे कि इस किसान संसद में क्या बात हुई। देश की संसद तो लग नहीं रही है, Kisan Sansad में बातचीत करेंगे।
और उन्होंने कहा, अभी कुछ साथियों ने भी उस बात को दोहराया, वो कहते थे कि तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आजादी दूंगा।
देश की संसद चल नहीं रही है, उससे इतर Kisan Sansad लगाई गई है, क्या लगता है असर होगा?
यह भी एक कारण है कि यह संसद लगाई गई है और किसानों के समर्थन में राजनीतिक जो जनप्रतिनिधि हैं, सांसद हैं, विधायक हैं, वर्तमान हो या भूतपूर्व, उनका एक यहाँ पर संसद लगाई गई है, उनका भी योगदान होना चाहिए।
और उन्होंने भी और लाखों करोड़ों लोगों ने कुर्बानी दी इस देश के लिए और हमें आजादी मिली। आज आजादी को 73 साल हो गए और इन 73 सालों में हमने क्या खोया क्या पाया, वो हम रोज सुनते भी हैं और सुबह से इस मंच के ऊपर भी उसकी चर्चा हुई है।
राजनीतिक दल किसी परचून की दुकान नहीं खोले हैं, यह लड़ाई उन्हीं को लड़ना चाहिए था, लेकिन मैं किसान लड़ रहा।
साथियों, आज किसान जो बैठे हैं वो वही सुभाष चंद्र बोस जी ने जो कहा था कि तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी।
मैं धन्यवाद करूंगा कि पंजाब के किसानों को जिन्होंने नेतृत्व दिया, अड़े, फिर पूरे देश के किसान उससे जुड़ते गए।
आज किसान क्या कह रहा है, कमेरा वर्ग, खेतीहर मजदूर, वो क्या कह रहा है, ये आज समझने की बात है।
यह लड़ाई केवल किसानों के हित की नहीं बल्कि आम जनता के हित का है।
और वो ये कह रहा है कि तुम हमारा साथ दो, पूरे मुल्क के लोगों से उन्होंने साथ मांगा है कि तुम हमारा साथ दो और हम इस देश को, इस देश के प्रधानमंत्री कहते हैं कि हम भारत को आत्मनिर्भर बनाएंगे।
और अगर पूरे कृषि व्यापार के ऊपर कब्जा अडानी और अंबानी कर जाते हैं तो आटे का, चावल का दाम उतना ही करेंगे।
बहुत अच्छी बात, आत्मनिर्भर बनाओगे, लेकिन किसान ने तो आत्मनिर्भर बना दिया पंजाब, हरियाणा, और इस देश के किसान ने जो आजादी के समय हम बाहर से आयात करते थे गेहूं और तमाम खाद्यान्न, आज उस क्षेत्र ने हमें आत्मनिर्भर बनाने का काम किया है।
किसान जब अपनी फसल का उपज बेचता है तो कम मिलता है, तो उसको एक या दो बार, चार बार तकलीफ होगी, लेकिन आम जनता को पूरा साल भर तकलीफ होगी कि जो आटा 20 रुपये, 30 रुपये किलो है, उसको 150-200 रुपये किलो मिलने लगेगा।
तो इसलिए किसान की सोचो मोदी जी, बड़े बड़े महापूंजीपतियों के बारे में मत सोचो। ये किसान 60 दिन से वो चिल्ला रहा है, लेकिन देश की जो हुकूमत है, हुक्मरान है ना, वो सुन रही है ना उनको कुछ समझ में आ रहा है कि किस तरीके से करें, क्योंकि केवल और केवल पिछले 5-6 वर्षों में बड़े बड़े पूंजीपतियों
तो है कि नहीं कि पूरे समाज की लड़ाई लड़ रहे हैं, निजीकरण के खिलाफ भी लड़ाई लड़ रहे हैं, नौकरियां जिससे सरकारी नौकरियां चली गई, जनतंत्र बचाने की लड़ाई लड़ रहे
एक सवाल, आपने कहा कि राजनीतिक लोग हैं, फॉर्चून की दुकान नहीं खोलेंगे, करना उनको राजनीति है तो इसमें समर्थन करना चाहिए था।
का ख्याल रखा गया है। ये तीन, चाहे कृषि काले कानून हो, चाहे श्रम कानून हो, चाहे और तमाम ये सरकार पिछले 5 वर्षों में कानून लेकर के आई है, वो इसलिए लेकर के आई है कि किस तरीके से किसान, गरीब, मजदूर का शोषण हो।
लेकिन वहीं जब आप भारतीय किसान जो यूनियन है उसकी बात करें तो आपने मीटिंग की कॉन्स्टिट्यूशन क्लब में, उसके बाद अगले दिन इसको मना कर दिया गया कि हम कोई राजनीतिक साथ लोगों को नहीं लेंगे, तो ये पूरा सब कुछ चला। तो अब क्या स्थिति है? क्या किसान जो संगठन है वो इससे अवगत है, इसको मानने को तैयार है?
ये अंग्रेजों से कम नहीं, अंग्रेजों ने रेलवे लाइन बिछाई थी इस देश में।
नहीं। यस, किसान संगठनों के आग्रह पर ही ये किया गया है।
आजादी के समय बताते हैं कि करीबन 55,000 किलोमीटर रेलवे लाइन अंग्रेज बिछा करके गए, और वो अंग्रेज भी रेलवे लाइन इसलिए बिछा करके गए थे कि उनको शोषण करना था इस देश के संसाधनों का दोहन करना था।
उसमें अगर मतभेद उनका हुआ तो उनकी एकता ज़्यादा जरूरी है। इसीलिए जो देश के सम्मानित लोग हैं उनका एक मंच बना, उस मंच के माध्यम से आह्वान किया गया।
अगर उनको पता होता कि हमें छोड़ना पड़ेगा 1947 में ये भारतवर्ष, ये हिंदुस्तान, तो मुझे नहीं लगता कि वो इतनी रेलवे लाइन बिछा करके जाते।
तो आज उस, ताकि यह न लगे भारतीय जनता पार्टी बदनाम करने में बहुत आगे है कि ये तो कांग्रेस की है या आम आदमी पार्टी की है, तो एक छाप लगा करके इसको कमज़ोर करते हैं।
आज उसी तरीके से आप देखो पंजाब, हरियाणा, इस इलाके से आगे राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र, नए नए हाईवे बनाए, लगातार बनाए जा रहे हैं।
मेरा परचून की दुकान कहने का मतलब आप पूरा नहीं समझ पाए।
बहुत अच्छी बात, हाईवे बनाए जाए, लेकिन उसके पीछे समझना पड़ेगा जिस तरीके से इस देश का अंग्रेजों ने शोषण किया, दोहन किया लंबे समय तक, उसी तरीके से ये लोग पूंजीवादी जो व्यवस्था है, महापूंजीपतियों के इशारे पर इस तरीके से ये सरकार काम कर रही है।
मैं ये कहता हूँ कि राजनीतिक दलों का काम क्या है? बेरोजगार ही है तो उसके खिलाफ लड़े, अत्याचार है, महंगाई है, किसान की समस्या, लड़ाई उनको लड़ना चाहिए। वो किस लिए हैं? ये मैं कह रहा हूँ कि क्या वो दुकान चलाने के लिए हैं?
वो नए नए हाईवे बिछाने की लगी हुई है जिसकी कोई जरूरत भी नहीं है।
इनको आना पड़ा, मैदान जंग आना पड़ा, तो उनको कम से कम समर्थन देना चाहिए।
अमृतसर से लेकर के उधर पोर्ट को, चाहे मुंद्रा पोर्ट हो, चाहे जवाहरलाल नेहरू पोर्ट बॉम्बे के अंदर हो, उसको कनेक्ट कर दिया है।
आप जो कह रहे हैं मैं सहमत हूं, लेकिन ये बिल संसद में आएगा तो क्या आप लोग विरोध करेंगे?
इसी तरीके से तमाम नए नए हाईवे, गुड़गांव से लेकर के नया हाईवे ताकि शोषण कर
क्योंकि संसद में गया नहीं है।
नहीं, वहाँ से ख़त्म हो चुका, वहाँ से पास हो चुका है, संसद से पास हो गया और
सके। इसी तरीके से ग्रीन हाईवे, पता नहीं क्या क्या उसके नाम है। इस यमुना के साथ साथ नए हाईवे निकालने की कोशिश है, क्योंकि समय बहुत ज्यादा भी है और मुझे उसमें कई चीजें और भी कहनी है।
बेईमानी से पास कराया गया। राज्यसभा में वोट ऑफ डिवीजन मांगा गया था, लेकिन वो ध्वनिमती से पास करा दिया गया।
मैं नहीं अभी थोड़ा सा समय लूंगा, मैं खत्म नहीं करने वाला हूं, क्योंकि दर्द अंदर मेरे भी बहुत दर्द है।
इसीलिए सांसद लोग बहिष्कार कर दिए गए, निकाल दिया गया उनको, वहाँ से पास हो गया है।
और कहते हैं कि जब दर्द नहीं था सीने में तो खाक क्या था जीने में।
और जो सरकार बेवकूफ़ बनाने का कार्य कर रही थी 11वें दौर के बातचीत में कि 1.5 साल तक के लिए इसको हम मुलतवी कर देंगे, जबकि कोई ऐसा प्रावधान नहीं है।
हमारे पंजाब के लोग, हरियाणा के लोग क्यों बॉर्डर पे बैठे हैं? जिनके दर्द है और जिसके दर्द होता है वो लड़ाई लड़ता है, और वही मैं समझता हूँ कि इतिहास में अपना नाम रोशन करता है। आज देख करके दुख होता है कि जब मीटिंग बुलाई जाती है, आज Kisan Sansad है,
जब कोई कानून बनता है उसके बाद में रूल्स रेगुलेशन जारी हो जाए तो रोका नहीं जा सकता, या तो कैंसिल किया जाएगा
आज Kisan Sansad के अंदर अगर सारे सांसद आ जाते, पूर्व सांसद आ जाते, विधायक और मंत्री आ जाते, अरे भाजपा वालों की हिम्मत नहीं, उनके सहयोगियों की हिम्मत नहीं कि वो आ जाए और आकर के किसान, गरीब, मजदूर के इस मुल्क के लोगों की नौजवान की लड़ाई लड़े।
या लागू किया जाएगा या नहीं लागू किया जाएगा, बीच में रोकने का कुछ ऐसा नहीं। इसीलिए किसान नहीं माने, ये उनको ठगने जा रहे थे।
लेकिन कम से कम जो आज विपक्ष है, अगर वो भी आ जाता और
तो अब रास्ता क्या होगा? रास्ते बंद दिख रहे हैं, सरकार कह रही है कि
कोई बंद नहीं दिखता है।
आकर के समर्थन देता और उसके बाद अपने अपने इलाकों में मजबूत धरने प्रदर्शन होते हैं।
किसानों ने मांग ही नहीं किया था कि ये हमें दो, जब नहीं मांग किया आप इसको निरस्त कर दो, जिसके लिए किया है वही नहीं चाह रहा, इसको ख़त्म करो।
इसी तरीके से बॉम्बे को, बेंगलोर को, हमारे जितने भी और हैदराबाद है, अगर उनको भी इसी तरीके से घेर करके जहां जहां भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, कम से कम अगर
तो सरकार कह रही थी कि मैं 1.5-2 साल के लिए इसको बर्खास्त कर दूंगा, होल्ड कर दूंगा।
नहीं हो सकता, कानूनन नहीं हो सकता।
वहां पर कर देते तो इस सरकार को झुकना पड़ता।
तो अब सरकार भी बातचीत के लिए मना कर दी है, अब रास्ते बंद हो रहे हैं,
वो ना मीटिंगों में आते हैं और ना संसद में आते हैं,
रास्ते खुलेंगे, झुकेंगे,
सरकार झुकेगी।
और फिर कहीं कह देते हैं कि हमें तो बाहर कर दिया, बाहर कर दिया नहीं,
बिल्कुल झुकेंगे। और आंदोलन तेज हो गया, उसके बाद तेज हुआ है।
तो आप देख रहे थे ये उदित राज थे जिन्होंने कहा कि रास्ते बंद नहीं होते, राजनीति में तो कम से कम ये नहीं होता, रास्ते खुलेंगे, यह आंदोलन और तेज होगा, हम रुकने वाले नहीं हैं, किसान ठहरने वाले नहीं हैं।
आपको समझना होगा बहुत गहरी साजिश आप लोगों के खिलाफ है। कई लोग तो पहले ही बाहर निकल जाते हैं। कोरोना की आड़ में जब ये विधेयक पास हुए, कुछ 20-25 सांसद तो राज्यसभा से, लोकसभा में उनका बहुमत नहीं है, बात ठीक है, लेकिन मजबूती से लड़ाई लड़ते किसान, गरीब, मजदूर, इस मुल्क की जनता आप लोगों को क्यों भेज दिया संसद के अंदर?
ऐसे तमाम खबरों के लिए बने रहे महाखबर के साथ। अगर आप ये वीडियो यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं, हमारे फेसबुक पेज को लाइक करें। बने रहें महाखबर के साथ।